डॉल्पाइट टेडी वेर में स्नाइपर कन स्कूल मज्यदों में टेरर नेटवर्क हमास की होगना कसाज़श हमास की खवना कसाज़श गाजा में हमास का रियाक्शन देख इस्रैली सेना के होश उड़े हुए है इस्रैली सेना की बंबारी के बीच हमास ने गाजा में जो व्यू रचना की है बैना में नेतन याहू के पास उसका कोई तोड नहीं देख रहा इस्रैली सेना जिस ओर मूव कर रही है हमास ने उस रास्ते में बंब फिट कर दिया है ये सही है कि 19,000 फिलिस्तीनियों की मौत हुए लेकिन इस्रैली सेना की जीरो डेथ वार की स्ट्रैटिजी के भी बर अच्चे उड़ गए है हमास के इस जबरदस्त प्रतिक्रिया के वज़े से ही 27 अटूबर से यानि जब से इस्रैल ने घाजा में जमीनी हमले शुरू किये है 121 इस्रैली सेनिकों की मौत हो गई है ये आकड़ा हमास ने नहीं बलकि इस्रैली सेना नहीं जारी किया है 40 से 45 किलोमेटर लंबी और 6 से 10 किलोमेटर चोड़े घाजा पट्टी में हमास ने ऐसी कौन सी तैयारी कर रखी है कि इस्रैली सेना घाजा पर अब तक कबजा पाने में असमर्त रही है हमास ने ऐसी कौन सी हत्यार जुटा रखे हैं जिसका जवाब इस्रैली सेना के पास नहीं है हमास के लड़ाकों ने पूरे घाजा में फैली सुरंगों की रचना कैसे कर रखी है कि इस्रैली सेना उनमें घुसने से पहले ही मात खा रही है इन सारे सवालों का जवाब डीटेल में दिखाएंगे अभी हमास ने इस्रैली सेना के खलाफ जो चक्रवियों रचा है उसे देखिए हमास नए नए तरीकों से आईडियफ के जवानों पर हमले कर रहा है हमास के आतंक्यों ने गोड़ियों के अंदर बम भरकर उसमें रोने की आबाज निकालने वाले स्पीकर लगा दिये हैं उनकी कोशिश थी कि इस्रैली बंदुकों की दलाश कर रहे आईडियफ के जवान उसे बच्चों के रोने की आबाज समझेंगे जैसे ही उनके पास आएंगे बंब के धमाके में मारे जाएंगे लेकिन हमास डाल डाल खेल रहा है तो इस्रैल बाद बाद इस्रैल इंटेलिजन्स यूनिट ने इस साजिश का पता लगा के अपने जवानों को अलर्ट कर दिया जिसके बाद दिस्पूजल स्कॉइर्ड ने उन्हें निश्क्रे कर दिया इस्रैली सेना ने दावा किया है कि हमास गुडियों और बच्चों के बैक पैक्स को जान बूच कर एक सुरंग शॉट के पास रखा था जो एक बड़े टरनल नेट्वर्क से गुड़ा हुआ था इस्रैली सेना ने उस सिलाकी की तलाशी ली और खात लगा कर किये गए हमले के साथ साथ ख्चत्र में हमास की खुफिया जानकारी और टैंक रोधी ठिकानों का भी परदाफाश किया IDF ने दाबा किया था कि हमास के आतंकियों ने टेडी बियर के अंदर स्नाइपर राइफल और वम छिपाय हुए थे इन टेडी बियर को लेकर आतंकी आम लोगों के बीच रहे थे इसके अलाबा घाजा के कई स्कूलों और मस्जिदों के नीचे टरनल नेट्वर्क भी मिला है इसके जरी आतंकपादी सुरक्षित आवाजाही करते इतना ही नहीं हमास ने इस्रेली सेना की नजर से बचाने के लिए स्कूल में हथियारों का गोदाम बना रखा दे हमास के पास बिना शक इस्रेल वाला वेपन पावर नहीं है लेकिन हमास के पास हथियारों में घरे लू रोखे अफग्रेड़ेट एक फोर्टी सेवन और सोवियत संग के दौर के मशीन गन के अलाबा कई सस्ते नए और चोरी किये हुए हथियार है कई ऐसे एडवांस हथियार भी मिले हैं जिनकी सप्लाई इरान ने की तो कुछ ऐसे हैं जिनका निर्मान उत्तर कोरिया में किया गया ये जानना भी बेहत दिल्चस्प है कि हमास की पसंदीदा राइफल कौन सी है सोवियत दौर में निर्मेट 7.62 mm कैलिबर वाले AK-47 असॉल्ट राइफल हमास का सबसे पसंदीदा हथियार है आतंकी इसकी मदद से कई राउंड तक गोलियों की बौचार करते हैं इसके अलाबा SVT, Dragono, Groose Semi Automatic 7.62 mm कैलिबर स्नाइपर राइफल का इस्तेमाल हमास 20 किलोमेटर दूर से हमला करने के लिए कर रहा है हमास के ट्रक भारी मशीन गन M2 ब्राउनिंग HMG से लैसे हैं ये पैदल से ना हलके वक्तरबंद वानों और कम उड़ान वाले विमानों को आसानी से निशाना बना सकते हैं ये समझना बहुत जरूरी है हमास जैसे संगठनों के पास जो भी हत्यार हैं वो या तो इरान से आए हैं या हमास ने स्मगलिंग से उसे मंगाया है या सूवियत दौर के हैं इन हत्यारों से हमास इस्रेल को नुकसान तो पहुँचा रहा है 9 किलोवाला RPG-7 रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनेट लॉंचर हमास का फेवरिट है ये काफी सस्ता और उप्योग में आसान है सोवियत संग का बना ये हत्यार कंधे पर रहता है और एक ट्यूब से रॉकेट दागता है ये रॉकेट आसानी से 200 से 700 मीटर की दोरी पर मौझूद टैंकों को आसानी से तबाह कर सकता है हमास को इस्रेली सेना की ताकत का अंदाजा है इसलिए हमास ने 2014 से ही इस्रेली हमले का प्रतिकार करने की तैयारी शुरू कर दे थी जिन सुरंगों को नश्ट करने की बात हो रही है या नश्ट की जा रही है ये सुरंगे दुनिया के लिए आजूबा है सोचे जरा 40 से 45 किलोमेटर लंबी और 6 से 10 किलोमेटर चोड़े घाजा पट्ती में जमीन के नीचे हमास ने 500 किलोमेटर लंबी सुरंग खोद रखी है इन सुरंगों में हमास की जान बसती है। इनके हत्यार, इनके लडाके, इनके नेता सारे सुरंगों में शरण पाते हैं। जहां तक सुरंगों के सफाय की बात है तो इस्रेल ने बहुत सी सुरंगों को मठ्या मेच कर दिया है। लेकिन अभी ऐसी कई सुरंगे हैं जहां अभ इराग जिससे सबसे जादा हत्यार मिलने की हमास को उम्मीद थी उसने साथ छोड़ दिया है लिहाजा हमास फंस गया है बाकि किसी भी अरब देश से उसे कोई मदद नहीं मिल रही जबकि इसरेल को अमेरिका से सीधे हत्यारों की सप्लाई हो रही है नतीजा जमीन पर देख रहा है में तब्दील का दिया है ताजा हमले में करीब 40 से जादा लोगों की मौत हो गई है सेंट्रल घाजा के एक शरणार्थी शिवे पर हुए हवाई हमलों में करीब 33 लोगों की जान चली गई है इन में 14 महिनाएं और 4 बच्चे शामिल थे रफाश शहर में हवाई हमलों में करीब 8 लोगों की मौत हो गई है हर बीते दिन के साथ इसरेल घाजा पर अपना नियंत्रल बना रहा है खान योनस में इस वक्त इसरेली सेना भीशन बंबारी कर रही है खान योनस इने घाजा के कई बड़े शहरों पर इसरेली सेना ने हमले तेज कर दिये हैं इसरेल के प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहू को बहुत गौर से सुनी क्योंकि जिन्हें योद विराम के उमीद देख रही है उन्हें बहुत निराश होना पड़ेगा बंदकों की मौत की हमास वाली धमकी का इसरेल के ब्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहू के ओपर कोई असर नहीं देख रहा है इसरेल फिलिस्तीन की जंग देखते देखते कई पीडियां गुजर गए लेकिन 2023 में जिस तरीके से योद चड़ा है उसमें तबाही की नई कहानी लिखती है इसरेल इस इरादे के साथ मैदान में उत्रा है कि हमास के अंतिम आतंकी के जंदा रहने तक गोली चलाते रहना है जबकि हमास इसकी कोशिश कर रहा है कि बीते सालों के दरब बंधकों के नाम पर वो युद विराम करवाएगा संयुक्त राष्ण में आबाज उठाएगा और विश्व विरादरी से इसरेल पर दबाव वनवाएगा कि वो हमास पर हमला नहीं करे हमास की ये कोशिश आंशे क्रूप से रंग भी ला रही है अमेरिका ने इसरेल को दो टूक कहा है कि हमास के आतंकियों को मौत की नीम सुलाने के दोरान ये खयाल रखा जाए कि किसी आम फिलिस्तिनी की इसमें मौत ना हो लेकिन युद में इसरेल इस कदर उलजा हुआ है कि अपनों तक को पहचानने में इसरेली सेना से बूल हो रही है इन तीन युखों को हमास ने 7 अक्तूबर को बंधक बना लिया था इस्रेली सेना ने गाजा पर हमला किया तो पहचान की संकट के कारा इन तीनों को गोली मार दी हाना कि इस्रेली सेना ने अपनी गलती को बूल कर ली है लेकिन युद में ऐसी गलती की संभावना लगातार बनी रहती है सवाल फिर युद कहां जाकर रोकेगा और 22 लाग फिलिस्तीनियों के भविश्यका क्या होगा इस सवाल का जवाब नेतनियाहू के पास नहीं है क्योंकि इसकी तैयारी में अमेरिका जुट गया है जो बाइडन का कहना है कि वो एक नई फिलिस्तीनी प्राधिकरण देखना चाहते हैं जिसे मैमूद अबबास 2005 से चला रहे है बाइडन चाहते हैं कि संघर्ष समाप्त होने के बार नई फिलिस्तीनी प्राधिकरण घाजा में कारेभार समाले गासा में आखरी बार चुनाव 2006 में होए थे। इस चुनाव में हमास को जीत मिली थी। लेकिन हमास ने सरकार बनाते ही महमूद अबबास की फत्य पार्टी के निताओं के खिलाफ हिंसा शुरू कर दी थी। इस हिंसा में फिलिस्तीनी प्राधिकरण और फत्य के हजारों कार करता मारे गए। इस हिंसा के बाद मैंमूद अबबास ने हमास के प्रमुक इसमाइल हानिया को पद से हटा दिया था। लेकिन हानिया ने इससे इंकार करते हुए फिलिस्तीनी प्राधिकरण से अपना रिष्टा तोड़ लिया था। गासा का क्या होगा? ये तभी तै होगा जब युद्ध समाप्ध होगा या युद्ध विराम होगा और ये दोनों सूर्तें फिलहाल तो कम से कम नहीं देख रहे हैं। हाँ एक बात जो अब तक युद्ध के दोरान देखी गई वो ये की अरब वॉर्ड का कोई भी देशो हमास के साथ जमीन पर युद्ध लड़ने के लिए तैयार नहीं है। हुआ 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 है